हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको akshay tritiya की पूजा विधि बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, akshay tritiya पर माता लक्ष्मी भगवान विष्णु जी का पूजन किया जाता है, जिससे कि सदैव हमारे घर में स्थायी लक्ष्मी का वास रहे और कभी भी धन संपदा वैभव की कमी ना हो। और कुछ ऐसे कार्य भी हम आपको बताएंगे जिन्हें कि akshay tritiya पर करना बेहद शुभ माना जाता है। तो फ्रेंड्स, सुबह के बजे हैं छः और हम आए हैं अपने घर की छत पे भगवान के लिए फूल लेने के लिए। तो सुबह के जो भी काम होते हैं, घर की साफ़ सफाई करना, सारे काम हो चुके हैं और मैं जा रही थी नहाने के लिए। तो फूल हमेशा नहाने से पहले ही तोड़े जाते हैं। तो फ्रेंड्स, वैशाख का महीना है, गर्मी बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है इस महीने में और आप देख सकते हैं धूप अभी से फैल चुकी है। तो फ्रेंड्स, आजकल तो दोनों टाइम पौधों में पानी देना पड़ता है, नहीं तो पौधे जो है जलने लगते हैं धूप की वजह से। और देखिए गुड़हल पे कितने सारे फूल खिले हैं, कलियां खिल चुकी हैं, इन्हें मैं तोड़ के ले जाऊंगी और जब तक हमारी पूजा का समय होगा तब तक ये पूरे खिल जाएंगे। तो सबसे पहले नहाने के बाद बेटे का टिफ़िन पैक करूंगी। सवा सात बजे बेटे की बस आ जाती है और हस्बैंड भी जल्दी ऑफिस चले जाते हैं, उसके बाद ही मैं पूजा की वीडियो शूट कर पाती हूँ। तो फूल हमने तोड़ लिए हैं, अब चलते हैं हम नीचे और यहाँ पे कर लीजिए सुबह सुबह के हमारे कान्हा जी के, हमारी तुलसी महारानी के दर्शन। तो चलिए अब हम करते हैं पूजा की तैयारी। तो फ्रेंड्स, ये पूजा हमें घर की उत्तर या पूरब दिशा की तरफ ही करनी है और आप चाहें आप गेरू से लीप के चौक लगा सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप देखिए हल्दी से, चंदन से, रोली से आप स्वास्तिक बना दें, क्योंकि फ्रेंड्स माता लक्ष्मी को रंगोली, चौक, अल्पना ये सारी चीज़ें बेहद प्रिय हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्वास्तिक बना लिया है और अब हम इसके ऊपर एक चौकी रख देंगे और चौकी पे हमें लाल या पीले रंग का वस्त्र बिछाना है। तो देखिए हमने इसके ऊपर एक और छोटी सी चौकी रख ली है। इस पर हम थोड़े से फूलों का आसन देंगे भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के लिए, साथ ही हम गणेश जी को विराजमान करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे पास फ़ोटो है तो मैं फ़ोटो रख रही हूँ। अगर आपके पास लक्ष्मी नारायण भगवान की मूर्ति हो तो आप उन्हें गंगा जल से, पंचामृत से अभिषेक भी कर सकते हैं। गणेश जी हमने विराजमान कर लिए हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स हमने लिया है यहाँ पे मिट्टी का कलश और कलश के ऊपर हमने यहाँ पे चंदन से स्वास्तिक बना लिया है और कंठ पर हमें इसके मौली लपेटनी है। तो फ्रेंड्स, akshay tritiya की पूजा में कलश स्थापना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है।
अच्छा, बाद में इस कलश का हमें क्या करना है वो भी हम आपको वीडियो में ज़रूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, शुद्ध ताज़ा जल हमें इसमें कंठ तक भर लेना है। आप चाहें आप थोड़ा सा गंगा जल भी मिला सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने लिए हैं यहाँ पे जौ, तो जौ की जगह आप यहाँ पे चने की दाल भी ले सकते हैं। तो क्योंकि फ्रेंड्स जौ को और चने की दाल को स्वर्ण के समान माना जाता है, तो इसमें हमें कलश के अंदर थोड़ी सी चने की दाल या थोड़े से जौ हमें ज़रूर डालने हैं। साथ ही आप थोड़ा सा कुछ भी मीठा डाल सकते हैं, गुड़ या चीनी। और नीचे देखिए हमने अक्षत रखे हैं, आप कोई भी अनाज रख सकते हैं, गेहूं रख सकते हैं। और कलश के ऊपर मैंने चीनी भर के पात्र रखा है। आप चाहें तो कोई भी आप मौसम के अनुसार कोई भी फल आप रख सकते हैं, जैसे कि तरबूज, खरबूज, आम, जो भी आपके पास हो। उसके बाद देखिए हमने तीन बार जल के छींटे लगाते हुए स्नान के भाव से जल छिड़क दिया है। तो सबसे पहले हम धूप और दीप प्रज्वलित करेंगे, उसके बाद ही हम अपनी पूजा को शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स अक्षय तृतीया इतनी ज़्यादा शुभ तिथि होती है कि इसमें बिना कोई मुहूर्त देखे आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, कोई भी मांगलिक कार्य कर सकते हैं। जैसे किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी खरीदना, ज़मीन जायदाद खरीदना, सोना चांदी खरीदना, किसी भी तरह का मांगलिक करना, काम करना आज के दिन बहुत शुभ होता है। और बिना कोई पंचांग देखे आप पूरे दिन में कभी भी ये कार्य कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने गणेश जी का पूजन किया है। गणेश जी को हल्दी, चंदन, कुमकुम, अक्षत चढ़ाए हैं, दूर्वा अर्पित की है, लाल रंग के पुष्प हमने अर्पित किए हैं और माता लक्ष्मी को लाल चुनरी पहनाई है और विष्णु भगवान जी को पीले फूलों की माला हमने अर्पित की है। और क्योंकि वैशाख का महीना है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप चंदन का उपयोग करें। तो यहाँ पे देखिए भगवान विष्णु जी को हम चंदन से, हल्दी से तिलक कर रहे हैं। माता लक्ष्मी को हल्दी से और रोली से, कुमकुम से तिलक करेंगे। अक्षत आज के दिन आप ज़रूर अर्पित करें। तो भगवान विष्णु जी की पूजा में तुलसी अर्पित करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। और जिस घर में भी विष्णु भगवान की पूजा होती है उस घर को माता लक्ष्मी कभी छोड़कर नहीं जाती हैं। और आपको ध्यान ये रखना है कि माता लक्ष्मी की पूजा कभी भी अकेले नहीं करनी है, या तो आप गणेश जी के साथ में करें या भगवान विष्णु जी के साथ में। तो गणेश जी को हमने वस्त्र रूपी कलावा अर्पित किया है और माता लक्ष्मी को इत्र आप ज़रूर लगाएं। इसके बाद फ्रेंड्स हमें आज के दिन सोने या चांदी की खरीदारी ज़रूर करनी चाहिए। और अगर किसी भी कारण से आप सोना चांदी नहीं ला पा रहे हैं तो घर में पहले से जो भी आपके पास गहने हों, सिक्के हों चांदी के, उनका पूजन आप ज़रूर करें। मौसम के अनुसार जो भी आपको फल मिल जाए वो अर्पित करें। माता लक्ष्मी को मखाने और बताशे का भोग आप ज़रूर लगाएं हो सके तो। इसके अलावा फ्रेंड्स हमें सत्तू का भोग ज़रूर लगाना है, तो जौ के सत्तू आप ले लें, साथ ही में आप गुड़ का भोग लगाएं भगवान विष्णु जी को।
और जौ और चने की दाल आपको पूजा में ज़रूर रखनी है, साथ ही इनका दान भी आज के दिन आपको ज़रूर करना है। तो फ्रेंड्स, सोने का दान हर कोई नहीं कर सकता है, इसलिए चने और जौ को सोने के समान ही माना जाता है। तो आप इन चीज़ों का दान हो सके तो ज़रूर करें। अच्छा, माता लक्ष्मी को खीर का या दूध से बनी सफ़ेद मिठाई का भोग आप ज़रूर लगाएं। भोग के साथ में एक पात्र में जल भर के अवश्य रखें। उसके बाद फ्रेंड्स, कुछ दक्षिणा हमें पूजा में ज़रूर रखनी है अपनी सामर्थ्य के अनुसार, जो कि ये बाद में हमें दान करनी होती है। तो क्योंकि फ्रेंड्स आज के दिन वस्त्रों का दान करना भी बहुत शुभ होता है, तो आप ज़्यादा कुछ ना कर सकें तो किसी ब्राह्मण को आप पीले रंग का गमछा भी दान कर सकते हैं। और अब हम करेंगे प्रेम पूर्वक भगवान की कपूर से आरती। तो फ्रेंड्स, इस तरह से पूजा करने के बाद जो भी सामग्री आपने यहाँ पे रखी है वो सारी चीज़ें आपने अगर दान के लिए रखी हैं तो आप दान करेंगे, ठीक है। और अगर आपने केवल भोग के लिए रखी हैं वो, तो आप घर के सभी सदस्य इसे प्रसाद रूप में ग्रहण करेंगे। तो फ्रेंड्स, अपनी सामर्थ्य के अनुसार हमें दान तो ज़रूर करना है, क्योंकि बिना दान के अक्षय तृतीया की पूजा अधूरी मानी जाएगी। अच्छा, ये जो कलश है ना जल से भरा हुआ, इसका दान भी हमें करना होता है। बाई चांस आपके यहाँ कोई ना ले अगर इस कलश को, तो फिर आप इसे अपने घर में ही अक्षय पात्र के रूप में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, भगवान से पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना कर लें। तो ये थी आज की पूजा की सरल विधि। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।